हेलो एर्यवान और वेलकुम तो सुरस्वी चालर फ्रेंज आज के वीडियो में मैं एक स्केन के प्रोड़क्ट आपके लिए लेकर आई हूं वो भी बिल्कुल 100% नाच्रल है और घर में बनाया हुआ है और वो है मेरा यह नीम और अलॉवेरा का face wash yes यह face wash बहात अच्छा है नाच्रल है और यह फोमिं फेसवश आप देख सकते यशॉएँ छाग हम भी बन रहे हैं. नीम इसफ जो और यह नीम लियरा और इस face wash के बारे मेंसे मेंसे पहले मैं आपको और इसको बनाना भी बहुत सिंपल है आपको फाइप मिलिस में आपका ये फेसवाश रडी होगा प्रेंट्स मेरे चानल पर आपको बहुत सारे स्किन केर प्रोडक्स और ब्यूट्य प्रोडक्स और वो भी सब होम मेट्स तेखने को मिलिंगे इसको सब्सक्राइब जरू करें और ये देखते हैं ये नीम और अलोवेरा का फेस वाश हम बनाते कैसे हैं इसके लिए सबसे पहले मैंने नीम की पत्या ली हैं और इनको अच्छे से हम वाश कर लेंगे नीम जो है वो इसके अंदर इतनी आंटी इंफ्लमेटरी पोपरटीज होती हैं आंटी बैक्टिरियल पोपरटीज होती हैं तो स्किन केर में इसका लाजवाब है नीम सेकेंड इंग्रीडियंट जो है यह मैंने ओनलाइन परचेस किया था अमेजों से यह है अलोवेरा का बेस अलोवेरा सोब बेस और यह बहुत सॉफ्ट होता है और बिल्कुल नाचुरल है इसके अंदर कोई केमिकल्स नहीं है और यह मैंने 300 से 350 रुपीज के बीच में आपको एक किलो मिलेगा और यह सिरफ 250 ग्राम्स अभी जो मेरे हाथ में है और इसमेंसे भी मुझे सिरफ 10 ग्र अलोवेरा जेल यह नाचुरल हमारे स्किन को मॉइस्टराइज करेगा तो जो मेरे फेस वाश में मॉइस्टराइजिंग का जो एलिमेंट है वो अलोवेरा जेल से आएगा इसको बनाने के लिए सबसे पहले मैंने एक पैन लिया है और इसके अंदर मैं नीम के पत्ते डाल भी बॉइलिंग वाटर में और इसको हमें अच्छे से बॉइल करना है ताकि जो नीम के जो तत्व है वो सारे इस पानी में मिक्स हो जाये और धीरे धीरे आप देखेंगे कि यह जो पानी है इसका कलर जो है वो चेंज हो जाएगा, जो नीम है वो बहुत ही अच्छा होता ह हमारे skin problems को solve करने के लिए क्या पिंपल्स हो क्या कोई अलर्जी हो so this face wash is really very awesome और हरेक skin type oily, dry, normal सभी इसको बहुत easily use कर सकते हैं it is really very beneficial for all of you अब ये अच्छे से boil हो गया है अब आप इसके ओपर मैं एक plate लगा रही हूँ basically मैंने ये double boiler बनाया है और इसमें मैं aloe vera gel रख रही हूँ अपना जो aloe vera gel soap है मेरा so that उसको मुझे melt करना है आप चाहें तो microwave में melt कर सकते हैं इसको और मैं इसको double boiler जिनके पास microwave नहीं है वो इस तरह से कर सकते हैं see how beautifully it is melting बहुत अच्छा है ये aloe vera soap base भी बहुत अच्छा होता है हमारे skin के लिए और ये cleaning process में इसका बहुत ज़दा योगदान है अब इसके लिए मुझे clean मैंने bottle ली है और इसके अदर मैंने aloe vera gel लिया है और इसमें जो neem का water है और जो aloe vera soap base है आप देख सकते हैं वो पिगल गया है और इसके बाद़ शक्रावश को बनाना और इस रही अफेक्टिव मैं पिश्ले काफी दिनों से इसको मैं उसका हुआ हूँ so that to see it to result और मुझे रिजल्ट अमेजिग रिजल्ट को बढ़ा है मेरा नीम फेस्वाश आपको जरूर अच्छा लगा होगा इसको घर में जरूर ट्राइं करें फ्रेंज इस रहली वरी हपी तो बी विद यू अल तो बी कनेक्टेट विद यू अल मुझे बहुत अच्छा लगता है इतने प्यारे-प्यारे messages आपके मिलते हैं और मेरी तरब से मैं maximum messages का reply देती हूँ इसी तरह मेरे साथ हमेशा आप जूडे रहें सुरस्वीड community को join करें इस रेली wonderful तो बी connected with all of you अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगत दें प्लीज किव इस लाइक और अगर आपको मेरे चानल के और भी वीडियो देख रहे हैं तो आने वाले rectangle में आप क्लिक करें आप सीधा उस वीडियो के लिंक में चले जाएंगे और प्लीज मेरे चानल को सब्सक्राइब जरू करें सब्सक्राइब करना बिल्कुल फ्री है तब तक, stay connected, take care, bye-bye